दोस्तों नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल हिंदी की बिंदी पर आए आज कुछ नई चीज सीखते हैं, हिंदी भाषा, हिंदी साहित, हिंदी व्याकरना विद्यारतियो आज की वीडियो हम बना रहे हैं, कक्षा 9 की हिंदी की पाठ्थे पुस्तक 36 के प्रथम पाठ प्रेमचन जी द्वारा लिखियो दो बैलों की कथा के उपर इसमें हम दो बैलों की कथा की पाठ का वाचन कर रहे हैं, उसका अर्थ बता रहे हैं, उसका भाव बता रहे हैं इससे पहले हम एक दो वीडियो बना चुके हैं जिसमें पहले पाठ का परिचे लेखक का परिचे दे चुके हैं और पाठ का ये करणशम पड़ चुके हैं तो प्लीज उसे सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकोन को जरूर दबाएं तक कोई वीडियो मिस न कर पाएं आईए तो सुरूर करते हैं आज की वीडियो तो संयों की बात जुरी ने एक बार गोई को ससुराल भेज दिया बैलों को क्या मालूम विक्यों भेजे जा रहे हैं समझे मालिक ने हमें बेच दिया अपना यो बेचा जाना उन्हें अच्छा लगाया बुरा कौन जाने पर जुरी के साले गया को घर तक गोई ले जाने में दातों पसीना आ गया अर्थात जैसे पशुओं को अक्सरम बेचते हैं तो उन्हें बेच दिया और उसका जो साल अपनी ससुराल भेज दिया था तो उसका जो साला था वो ले जा रहा था तो उसका बड़ी परिसानी हुई क्योंकि बैल उससे ठीक से चल नहीं पा रहे थे पीछे से हाकता तो दोनों दाएं बाएं भागते पगिया पकड़ कर आगे से खींचता यानि कि उनकी रसी जो बांद रखी थी वो पकड़ खींचता तो दोनों पीछे को जोर लगाते अर्थात ना आगे चलते ना पीछे दाखते चल पा रहे थे मारता तो दोनों सिंग नीचे करके होकारते अगर ईश्वर ने उन्हें वानी दी होती तो जूरी से पूछते तुम हम गरीबों को क्यों निकाल रहे हो अर्थात यदि बैल बोलना जानते हैं बोलना तो जानते हैं लेकिन उस भाषा में जिसमें कि मनुष्य समझ सके बह którą तरीके से यह मनुष्य जैसे बोल सकते तो वो कहते हैं कि हमने आपका क्या भी गाडा है क्यों हमें आप इस तरफ से घर से निकाल रहे हो हम तो बहुत सह्च बाव से जो कहते हो काम करते हैं जैसा रूखा सुखा दे देत हैं वैसा खा लेते हैं फिर घर से क्यों निकाल रहे हों हमने तो तुम्हारी सेवा करने में कोई कसर नहीं उठा रखी अगर इतनी महनत से काम ने चलता था तो और काम ले लेते अर्थात बैल ये भाव रखते हैं हम और अधिक परिश्रम करने के लिए भी तयार हैं यदि आप अ आलिम के हाथ क्यों बेच दिया ये बैलों के मन में एक दुख था एक दर्थ था कि अचा देखी बैल जब खाता है पशु जब खाता आपने देखा होगा उसकी गर्दन नीची होती है तो वह बहुत सहज भाव से कह रहे हैं कि गर्दन जुका करके चुपचाप से बिना कि संध्या समय दोनों बैल अपने नए इस्थान पर पहुंचे दिन भर के भुखे थे लेकिन जब नांद में लगाए गए तो एक ने भी उसमें मुहन डाला दिल भारी हो रहा था जिसे उन्होंने अपना घर समझ रखा था वह आज उनसे छूट गया था ये नया घर नया ग क्यों क्योंकि वो नया जो परिवेश था अब सोचिए कि मतलब मनुष्य पशू जब इस तरह से नए परिवेश में जल्दी से रम नहीं पाते हैं मन नहीं लगता है तो मनुष्य का कैसे लगते हैं खासतोर से यहां पर आप कलपना कीजिए कि एक लड़की 20-22 वर्स तक अ अपने घर में अपने माता जी पिता जी भाई बहन के साथ में रहती है और तब वो विवाईत होकर के एक नए घर में आती है तो कितना कठिन होता है उसके लिए और कितनी बड़ी मतलब एक इस्थती होती है कैसे वो एड़जेस्ट करें अपने आप में हालांकि एक समाज क नियम बना रखा है, लेकिन कहने का मतलब एक बड़ी चुनोती है अपने आप में, उसका मन लगना, उसको सहज भाव से समझना ही सारी चीजे, एक प्रत्यक्स रूप से कहीं न कहीं रचनकार ये बात भी कह रहे हैं, दोनों ने अपनी नोक भाषा में सलहा की एक दूसरे को कनखियों से देखा, यानि कि चुपके से देखा और लेट गए, जब गाउं में सोता पड़ गया, तो दोनों ने जोर मार कर पगे तुड़ा डाले, यानि कि वो रस्षी जिन से बंद रहे थे, तोड़ दिये, जब चुप ऐसा लगता है, जैसे कोई बैल नहीं तोड़ पाई, कितने तगड़ी रस्षी थी, पर इन दोनों ने इस समय दूनी शक्ति आ गई थी, एक एक जटके में रस्षीयां तूट गई, यानि कि जब आदमी चाहता है, तो कोई भी काम कठिन नहीं होता, खम ठोक ठेलता है, जब नर परवत के जाते पाउं खड़, मानव जब जोर लगाता है, पत्थर पानी बन जाता है, दिनकरजी ने लिखा है, कि पत्थर को भी पिंगला कर पानी बनाने की शक्ति मनुष्य में है, यानि कि प्राणी में है, ताकत है, तो ऐसा बैलों ने ताकत लगाई कि पघा तोड़ दिया, रसी तोड़ दिया, जूरी प्रातेकाल सोच उठा तो देखा कि दोनों बैल चरणी पर खड़े हैं, दोनों की गरदोनों में आधा आधा गराओं लटक रहे, घुटने तक पा जाते हैं, वहाँ जा बांदे जाते हैं, और एक कीचड में, धूल में, सन के चल के आए हैं बड़े परिसानी में, यह सब इस्तती और दोनों की आखों में विद्रो में इसने चल लग रहा है, यानि कि एक उलहाना भी है, एक शिकायत भी है और प्रेम भी है कि क्यों हमें जूरी बैलों को देखकर इसने से गदगद हो गया, दोड़कर उने गले लगा लिया, प्रेमा लिंगन और चुमन का वहे द्रश्य बड़ा ही मनोहर था, यानि कि जूरी उनकी बैलों की बेथा को समझ दे, और चुपचाप से जाकर के दोड़कर उनको गले लगा लिया, और उनको प्रेम करने लगा, उनके गले मिलकर उनका चुमन लेने लगा, सहज प्रेम है ये, बिल्कुल होता है, सब के साथ होता है, तो पश्वों के प्रती मनुष्य का बहुत प्रगार प्रेम होता है, और किसान का तो जबरदस्त होता है, बैलों के साथ में, गाई के हो गे और तालियां बजा बजा कर उनका स्वागत करने लगे गाउं के इतिहास में ये घटना अभूत पूर उन्हें होने पर भी महत पूर थी यह निकि गाउं के लिए कोई बड़ी बात नहीं थी लेकिन ऐसे छोटे-छोटे छणों को उत्सव के रूप में बड़े रूप पत्र देना चाहिए यह ने ही बच्चों ते गाउर प्रतिवाद करने का किसी को कुई सास नहीं सभी लोग उन बैलों की प्रशनसा कर रहे थे और अलग अलग रूप से उनकी विश्रिष्टा बता रहे थे निश्चित रूप से जो अकेले चले आए इतनी विश्रिष्टा हो जिसा लगता है जिसा कि पशू नहीं यह आदमी हो किसी पूरुजनम के और सब ने इस बात को स पिहर गए थे काम करने के लिए ले गए थे यह नमक अराम निकले इन्होंने काम नहीं किया वहीं से भगिया एक दिन में निवुखे जूरी अपने बैलों पर यह आक्षेप न सुन सका नमक अराम क्यों है चारा दाना न दिया हो तो क्या करते है जूरी को थोड़ा गुस् पिला पिला कर रखते हैं अर्थात एक तरह से उपालम भे कटाक शेप्रेमा लाप है कि देखिए तुम खिलाना जानते हैं तुम ऐसा लगता है और सब तो सिर्फ पानी पिलाते हैं ऐसा नहीं है मेरे घरवाले बहुत ध्यान रखते हैं एक तरह से यह कहना चारी है जूरी कहां से खली और चोकर मिलता है सूखे भूसे के सीवा कुछने दूंगी खाएं चाहें मरें यहां पर जुरी की पत्नी एक तरह से यह भी कहरें एक तुम्हारी तरह बैलों की इतनी सिवा कोई नहीं करता है सिर्फ काम करवाता है बस चारा डाल दिया काम करो तुम तो उन्हें बच्चों की तरह रखते हो यह भाव नहीं होना जाए अब मैं इनको सूखा भूसा दोंगी विशिस खाना कुछ नहीं दोंगी वही हुआ मजूर को कड़ी ताकीद कर दी गई कि बैलों को खाली सूखा भूसा दिया जाए जो उनके यहां काम करता था उसको कह दिया सिर्फ सूखा भूसा डालो बस बैलों ने नांद में महों डाला तो फीका फीका ने कोई चिपना हट ने कोई रस क्या खाए आशा भरी आँखों से द्वार की और ताकने लगते जूरी ने मजूर से कहा थोड़ी सी खली क्यों नहीं डाल देता वे मालकिन मुझे मार ही डालेगी चुरा कर डाला ने दाद उसे ये जो सूखा भूसा है वो कैसे खाय जा सकता है और बैलों के प्रेम के कारण लगातार ये प्रियास कर रहा है कि उसे खाना मिल जाए अच्छा मिल जाए लेकिन खेर वो नहीं मान रहे हैं चलिए विध्यार्थियों आज की वीडियो हम यहीं तक रखते हैं चौकि ब ग्यासा है कोई प्रशन है तो आप पूछ सकते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम इसके अगले पार्ट के साथ मिलते हैं तब तक के लिए शुक्रिया नमस्कार